नुश्कार दोस्तों आपका दोस्त पर दीव कुमार भांगडे आपका इस स्कारिग्रम में स्वागत है जो स्कारिग्रम का नाम है आपके अनुड़त पर आज मैं आपको बताऊगा भारती फिल्मों के मशूर अभी नेता इपतेक्खार खान इनके ज्विण परची के बारे पहले आप तक पहुँचे तो चलिए दोस्तों वीडियो के शरुबात करते हैं इफ्तिकार खान उन्निस सो चालिस से लिके उन्निस नद्वे के दशक तक हिंदी फिल्म इंडिस्ट्री में कूप सारी फिल्मों में काम किया वो सुपर इस्टार राजिश खन्ना से लेकर अमि किरदार नभाया और उसमें जान फुक दी दोस्तों इफ्तिकार खान एक्टर होने के साथ साथ पेंटर और सिंगर भी थे एक तरफ वो अपने केरियर बना रहे थे तो दूसरी तरफ उनकी जिंदगी में तूफान आ गया जब देश का विभाजन हुआ उनका परिवार पा इस दौरान वो आर्थिक तंगी से गुजरे लेकिन हार नहीं मानी फिर उनकी किस्मत चमकी और बॉलिवूड में चा गया है इफ्तिकार खान का जन्म 22 फरवरी 1924 को जालंदर भारत में हुआ था वो चार भाई और एक बेहन में सबसे बड़े थे मैट्रिक की पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने लखनो कॉलेज आफ आर्ट से पैंटिंग में डेपलोमा कोर्श किया इफ्तिकार एक्टर होने के साथ साथ पैंटिंग की कला में भी माहिर थे इफ्तिकार खान को गाना गाने का शौक था और वो फैमस सिंगर कुंदल लाल सैगल से प्रभावित थे यही वज़ा थी कि 20 साल के उमरे में संगितकार कमल दास गुपता के आडिशन के लिए वो कलकता चले गए कमल दास गुपता उस समय हमवी के लिए काम कर रहे थे वो इफ्तिकार की परसनाइल्टी से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने हमवी प्रोडेक्शन को एक्टर के लिए उनके नाम की सिफारिश की इफ्तिकार में साल 1944 के फिल्म तकरार से केरियर के शरुवाद की ये मुवी आठ फिल्म कलकता के बेनर तलिवनी दूसरी तरफ उनकी पसने जिन्दगी में उतल पथल मची हुई थी देश के विवाजन के दौनान उनके माता पिता भाई और बहन और कई करीबी रिष्तेदार पाकिस्तान चले गए इफ्तिकार को भारत में रहना पसंद था लेकिन दंगों ने उन्हें कलकता चोड़ने पर मजबूर कर दिया वो बीवी और अपने बेटियों संग मुंबई चले गए इस दौरान आर्थिक स्थिती खराब हो चुकी थी लेकिन मुंबई में किस्मत उनका इंतजार कर रही थी इस सेखार को कलकता में उस समय के दौरान एक्टर अशुक कुमार से मिलवाय गया था यहीं वज़ा रही कि मुंबई में बॉंबे टाकिश की फिल मुकदर जो की 1950 में एक किरदार के लिए उनसे संपर्क किया गया इसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुर कर नहीं देखा उन्हें ज्यादतर पुलिस के किरदार में देखा गया और बेहत पसंद किया गया उन्होंने 1940 से लेके 1990 के दशक की शुरवात तक अपने केरियर में 400 से ज़्यादा फिल्मों में एक्टिंग की उनके भाई इम्तियाज एहमद पी टीवी पाकिस्तान के एक फेमस टीवी एक्टर है इस्तिखार ने बतार लीड एक्टर भी काम किया लेकिन उन्होंने ज़्यदा फिल्मों में पिता अंकल ग्रेट अंकल दादा जी पुलिस आफिसर कमिशनर जज और डक्टर के किरदान निभाए और उसमें जान फुक दी और उन्हें दर्शकों ने काफी पसंद किया उन्होंने बंदिनी सावन भादो खेल खेल में और एजेंट विनोद में नेगेटिव रोल किया 1960 और 1970 के दशक में एफसेखार ने तो चाचा और पिता की खूब भुविकाय निभाई उनकी एक्टिंग सीधे दिल में उतरती थी चाहे कड़क पुलिस अधिकारी का किरदार हो या फिर भावुक पिता का वो यस्चोबडा की क्लासिक फुल्म देवार जो की 1975 में आये थी इसमें अमिताब बच्चेन के करेप्ट बिजनेस मेंटर का किरदार निभाया था उन्होंने जंजीर में पुलिस इंस्पेक्टर का दमदार किरदार निभाया बहले ही सीन कम थे लेकिन जिस तरह से उन्होंने एक्टिंग की वो बहुत प्रभाश अली थी 1978 के सुपर हिट फिल्म टाउन के लिए भी उन्होंने याद किया जाता है उन्होंने राजिस खन्ना के साथ भी डेहत फिल्मों में काम किया जुरू का गुलाम, दे ट्रेन, खामोशी, मेभूफ की मेंधी, राजपूत और आवाम जैसी फिल्मों में नजर आए हिंदी फिल्मों के अलावा, इफ्तिखार साल 1967 में अमेरीकी टीवी सीरियल माया में नजर आए इसके अलावा, साल 1970 में इंगलिस लैंग्वेज मुवी बॉंबे टॉकिच और 1922 में सीटी आफ जॉय में दिखाई दिये इसके खार ने कॉलकाता की एक यहूदी महिला, हन्ना जोसफ से शादी की थी, हन्ना ने अपना धन और नाम बदलकर रिहाना एहमद रख लिया था उनकी दो बेटिया थी, सल्मा और सैदा, सैदा की साथ फरवरी 1995 को कैंसर से मौत होई बेटी की मौत ने इसकार को जग जोर दिया, अपने सामने अपनी बच्ची को मरता देख, उन पर क्या बित्य होगी, यह एसास करना भी दर्दनाक है बेटी के घुजनने के बाद वो बुरी तरह बिमार पड़ गया और वो अंधरी अंदर इतने घुटते रहें कि बेटी की मौत के एक महने के अंदर ही चार मार्च को इफ्तिखार की एकट्ते बच्च के आईयों में बृत्ती हो गई, इनकी बृत्ती चार मार्च 1905 को मुं जाना जाता है, फिल्मों में इन्हें इफ्तिखार के नाम से जाना जाता है, ये एक भारती अभिनेता थे, इन्होंने हिंदी फिल्मों में काम किया, इन्हें मुख्य रूप से पुलिस अधिकारी के रूप में जाना जाता है, बाइस फरवरी 1920 को जाला अंदर पंजाब, प्रिटिस भारत में इनका जन्म हुआ था, इनकी मृत्ति हुई चार मार्च उन्नीसो पंचामबे को मुंबई माराष्ट भारत में हुई, ये 1937 से लेकि उन्नीसो चारामबे तक लगातार फिल्मों में सक्री रहे, दोस्तों इन्होंने चार सो से अधिक फिल्मों में अभिन पत्की उन्नीसो उन्नीसो उन्नीसास में आई पतंगा, उन्नीसो इनकावन में आई सगाई, उन्नीसो बावन में आई आईशियाना, उन्नीसो तिरपन में एक, दो, तीन, उन्नीसो चावन में मिर्जा गालिब, उन्नीसो चावन में नौकरी, उन्नीसो पच्वन में श्री में अब दिल्ली दूर नहीं, दिल्ली गठक 1958, कलपना 1960, इसमें जोहरी बने थे, प्रोफेसर 1962, सूरत और सीरत 1962, रंगोली 1962, बंदिनी 1963, तीसरी मंजिल 1966, फूल और पत्थर 1966, दो दुनी चार 1968, आद्मी और इंसान 1979, सावन भादो 1970, दट्रेन 1970, प्रेम फुजारी 1970, कामोशी 1970, कुंदन 1972, दास्तान 1972, जुआरी 1971, राजा रानी 1973, लोफर 1973, जंजीर 1973, जील के उसपार 1973, ब्लेक मेल 1973, अचानक 1973, डाग मंगला 1974, प्रान जाय पर वचन जाय 1974, चोरी मेरा काम 1975, शोले 1975, यहां दोस्तों सुपर हिट फिल्म शोले, इसमें राधा के पिता की रुपे थे, फकीरा 1976, जिंदगी 1976, एजेंट विनोद 1977, विश्वनात 1978, गंगा की सौकन 1978, त्रिशूल 1978, डाउन 1978, ग्रेट गैम्डर 1989, नुई 1989, काला पत्थर 1989, दिबर्निंग ट्रेन 1980, कर्ज 1980, चेहरे पे चेहरा 1981, खून पसीना 1981, दर्ध करिष्टा 1982, मैं आवा रहूं 1983, मकसद 1984, आज का दौर 1985, हम दोनों 1985, युद 1985, मेरी जंग 1985, लाकेट 1986, भगवान दादा 1986, अंगारे 1986, इंसानियत के दुश्मन 1987, कमांडर 1988, गुरू 1989, फर्ज की जंग 1989, शीवा 1989, गर्यों का बास्चा 1989, महा संग्राम 1990, पत्थर के फूल 1989, खुले आम 1902, यार मेरी जंदेगी 2008, बेखुदी 1902, खुले आम 1902, सीठी आप जोई 1902, तो उम्हित करता हूं दोस्तों, मैंने आपको जो जान कर दी है, वो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी, तो इसी के साथ, अपने दोस्त, पर्दिपुमर बांगडे को इसकार कर सुजानी के इजज़त देजिए, नोशकार जाये खिंट!